Students, today we are going to continue our chapter, chapter number 16 that is Great Achievers. कल हमने इस चैप्टर में मदर टेरेसा के बारे में पढ़ा था। वो इंडिया की सिटीज़न कब बनी थी? 1962 में और वो लोगों की निस्वार्थ भाव से सेवा करती थी, इसलिए उनको लोग एंजल मानते थे, ठीक है, एक दूत मानते थे, मसीहा मानते थे और उनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1979 में, भारत रत्न मिला था 1980 में, उनकी जो जितनी भी अचीवमेंट अचीवमेंट्स थी उनके लिए, ठीक है। और उनकी डेथ कब हुई थी? फिफ्थ ऑफ़ सितंबर 1997 में। नाउ टुडेज टॉपिक इज़ जो हमारी आज जिन Great Achievers के बारे में हम पढ़ेंगे उनका नाम है इंदिरा प्रियदर्शनी गांधी, ठीक है, इंदिरा गांधी के बारे में। ये आप देख रहे हैं ना पिक्चर में, ये क्या, ये कौन है? इंदिरा गांधी है। Indira Priyadarshini Gandhi, the daughter of Pandit Jawaharlal Nehru, was born on November 19, 1917 at Allahabad. जो इंदिरा प्रियदर्शनी गांधी हैं, ठीक है, इंदिरा गांधी हैं, वो किसकी बेटी हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू की, ठीक है। और इनका जन्म कब हुआ था? नवंबर में, 19 नवंबर को 1917 में, कहाँ पे? इलाहाबाद में, ठीक है। हर मदर वॉज कमला नेहरू, और इनकी माता का क्या नाम था? Kamala Nehru. Born in the politically prominent Nehru family, she grew up amidst political atmosphere. जो इंदिरा गांधी थी उन्होंने एक राजनीतिक फैमिली में इन्होंने जन्म लिया था, ठीक है, और वो एक राजनीतिक एटमॉस्फेयर में, पर्यावरण में ही पली बढ़ी थी, ठीक है। Her grandfather Motilal Nehru and father Jawaharlal Nehru were famous Indian national leaders who fought for the freedom of our country from the British rule. इनके जो दादाजी थे मोतीलाल नेहरू और इनके पिताजी जवाहरलाल नेहरू, ये दोनों लोगों ने, ठीक है, ये फेमस इंडियन नेशनल लीडर्स रहे हैं, ठीक है, प्रसिद्ध इंडियन नेशनल लीडर्स थे जिन्होंने जो स्वतंत्रता की जो लड़ाई थी, फ्रीडम फॉर फ्रीडम की जो लड़ाई थी, उसमें इन्होंने, इन दोनों लोगों ने हिस्सा लिया था, ठीक है, किसके खिलाफ? ब्रिटिश रूल के खिलाफ, ठीक। She studied in Shanti Niketan near Kolkata and Oxford University in England. उन्होंने अपनी पढ़ाई कहाँ की? कोलकाता के पास शांति निकेतन में, और आगे की पढ़ाई उन्होंने इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से उन्होंने अपनी पढ़ाई की। She was much inspired by the book about Joan of Arc and got motivated to be a dynamic leader. और वो एक बुक से बहुत ज़्यादा इंस्पायर थी, जोन ऑफ आर्क, ठीक है, ये बुक का नाम है। इस बुक से ये इतनी ज़्यादा इंस्पायर हुई और मोटिवेटेड हुई कि इन, इन्होंने क्या एक डायनेमिक लीडर के रूप में ये बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हुई और इन्होंने एक लीडरशिप क्वालिटी इनके अंदर लीडरशिप बनने के लिए ये मोटिवेटेड हुई किस बुक से? एक बुक से, ठीक है। She was married to Feroze Gandhi and had two sons Rajiv Gandhi and Sanjay Gandhi. और इन्होंने किससे शादी की? इनकी शादी हुई फिरोज गांधी से, ठीक है। और इनके दो बेटे थे, Rajiv Gandhi and Sanjay Gandhi. She accompanied her father to all political meetings and assisted him during his tenure as the Prime Minister of India. और इन्होंने क्या किया, जब इनके पिताजी जवाहरलाल नेहरू जो प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, तो ये उनके उनकी जो पॉलिटिकल मीटिंग्स होती थी, जो राजनीतिक मीटिंग्स होती थी, उनको असिस्ट करती थी जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, और उन, उनके सभी मीटिंग्स में वो भाग लेती थी। Hence she was much familiar with the world politics, इसलिए वो वो इस पॉलिटिक्स से, जो राजनीति से बहुत ज़्यादा फैमिलियर यूज टू हो चुकी थी, क्योंकि वो इन सब चीज़ों में हिस्सा लेती थी इसलिए, ठीक है। After her father's death she was appointed by the president as a member of the Rajya Sabha and later she held the post of information and broadcasting minister in the cabinet. जब उनके पिता की डेथ हो गई, उसके बाद उनको कहाँ अपॉइंट किया गया? प्रेसिडेंट, राज्यसभा का प्रेसिडेंट उनको नियुक्त किया गया, ठीक है। फिर उसके बाद वो एक इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर के कैबिनेट में इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर के रूप में उन्होंने काम किया। Mrs Indira Gandhi was the fifth prime minister of India. जो इंदिरा गांधी थी, फिर ये बाद में प्राइम मिनिस्टर भी बनी, हमारे देश की पांचवी प्रधानमंत्री थी ये। She was the first women prime minister of our country, और हमारी कंट्री की, हमारे देश की सबसे पहली वुमेन थी एज अ प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, सबसे पहली प्रधानमंत्री थी एक महिला के तौर पे, ठीक है। She remained our prime minister for three consecutive terms from 1966 to 1977 and for the fourth term from 1980 to 1984। और ये बार बार ये सेलेक्ट होती रही किसके लिए? कॉन्सेक्यूटिव मतलब लगातार, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर के पद पे ये चुनी गई 1966 से 1977 तक, फिर उसका फोर्थ टर्म में भी 1982 82 1984 तक। She achieved great heights through her work as a leader for the developing nations. और इन्होंने बहुत प्रसिद्धि हासिल की, ठीक है, बहुत ही ऊंचाई पर गई अपने काम की वजह से। इनकी जो लीडरशिप क्वालिटी थी वो काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छी थी, जिसकी वजह से ये काफ़ी ऊंचाइयों तक गई, ठीक है। और इन्होंने जो हमारी कंट्री का जो डेवलपमेंट था वो बहुत अच्छा इन्होंने किया, ठीक है। इनके जो काम थे वो हमारी कंट्री को और ज़्यादा डेवलप कर रहे थे। She was awarded the Bharat Ratna in 1971 for her achievements as a prime as prime minister during the Bangladesh war. और ये इनको भारत रत्न मिला था, भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? 1971 में।
इनके जितने भी अचीवमेंट्स थे, जिन इनके जितने भी काम थे उसकी वजह से, ठीक है। जब ये, और ये जब बांग्लादेश की वॉर थी उस समय ये क्या थी, ये प्राइम मिनिस्टर थी, ठीक है, हमारे देश की प्रधानमंत्री थी जब बांग्लादेश से बांग्लादेश से लड़ाई हो रही थी, वॉर थी। On thirty first October nineteen eighty four Indira Gandhi was assassinated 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 by her bodyguards in the garden of her residence. Indira Gandhi की डेथ कैसे हुई, कब हुई थी? Thirty first of October nineteen eighty four में। और उनको जो उनके घर, उन्हीं के घर में, उनके बगीचे में जो उनके बॉडीगार्ड्स थे, जो उनके बॉडीगार्ड्स थे, उन्होंने उनकी हत्या कर दी थी, ठीक है। So thank you class.